ये बड़े होशियार लोग हैं। अगर कानपुर में कोई ब्राह्मण मरा तो उसका खूब ढंढोरा पिटवाया आप लोगों से भी। और अधिकांश बैकवर्ड के लोग, अनुसूचित लोग कहना चाहिए सरकार ने मारे अधिकांश।
दोस्तों नमस्कार, हम लोग अभी बरेली में हैं और बरेली में भगवत जी से ना मिला जाए ये कैसे पॉसिबल हो, हो पाता। बरेली के भगवत जी काफ़ी फेमस नेता हैं और कई पाँच बार ये विधायक रह चुके हैं। जब मुलायम सिंह की सरकार थी उत्तर प्रदेश में तब स्वास्थ्य मंत्री बने थे। तो सबसे पहले इनसे चर्चा करेंगे स्वास्थ्य को लेकर, क्योंकि कोरोना पीरियड में हमारे उत्तर प्रदेश की स्वास्थ्य व्यवस्था काफ़ी गड़बड़ हुई। तो सर, इस बार स्वास्थ्य व्यवस्था काफ़ी गड़बड़ हुई उत्तर प्रदेश की, कैसे देखते हैं आप, क्योंकि आपकी तो सरकार भी नहीं है।
ऐसा है, अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकारों, चाहे वो प्रदेश की हो देश की हो, अगर स्वास्थ्य पर चर्चा करनी है तो इतना ही पर्याप्त पूरा विश्व, वहाँ की सरकारें, वहाँ के नेता, वहाँ के अधिकारी कोरोना से लड़ाई लड़ रहे थे, अस्पतालों की, ऑक्सीजन की, दवाइयों की, वेंटिलेटर की व्यवस्था कर रहे थे और हमारे देश के प्रमुख ने थाली और ताली बजा के कोरोना को भगाने का काम किया। इससे बड़ी मूर्खता क्या हो सकती है और इससे ज़्यादा बेवकूफ़ बनाने का रास्ता कौन सा है? तो इसमें सब चीज़ें दिखाई पड़ गई। कोरोना के काल में पूरे विश्व में जितने भी धनपति लोग थे उनकी आमदनी कम हुई और मैंने पेपर में पढ़ा है कि चार महीने, साढ़े चार महीने के पहले वाले पीरियड में कोरोना के अंबानी साहब इस देश के बड़े आदमी थे सबसे, और वो एशिया के सबसे बड़े आदमी हो गए। और अडानी साहब की संपत्ति सत्रह गुनी बढ़ गई साढ़े चार महीने में। तो ये इनका काम था। इनने अपने लोगों को बहुत बड़ा आदमी बना दिया। वेंटिलेटर की फीस डॉक्टर सात हजार रुपये लेते थे और इनने एक आदेश कर दिया सरकारी कि पच्चीस हजार रुपये तक वेंटिलेटर की फीस ली जा सकती है। और इनने जो अपनी पार्टी के डॉक्टर थे, उनके अस्पताल थे, उन लोगों को सबको यानी देश की तरफ से, सरकार की तरफ से अधिकृत कर दिया था अपने लोगों के हॉस्पिटलों को।
तो स्वास्थ्य को लेकर आपका मानना है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने उस तरीके से काम नहीं।
हाँ, मैं और आगे आपको बताना चाहूँगा। मैंने ये तो एक भूमिका बताई कि जिस आदमी ने थाली और ताली बजाकर कोरोना भगाने का काम किया हो, पूरे देश के लोगों को बेवकूफ़ बनाने का काम किया हो, इनने कुछ नहीं किया। हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों लोग कोरोना में हिंदुस्तान में मर गए। यहाँ तक जब शमशान भूमि में जगह नहीं रही दफनाने की, तो लोगों ने उन डेड बॉडियों को गंगा में फेंक दिया। और गंगा में अगर समाचार पत्रों के माध्यम से या समाचार का जो लोग काम करते हैं उनके माध्यम से, मीडिया के सारे साथियों के माध्यम से अगर वो न्यूज आई तो उनके खिलाफ कार्रवाई करने का काम किया। तो ये हमारी सरकार की व्यवस्थाएं थी, ना ऑक्सीजन की व्यवस्था, ना दवाई की व्यवस्था, ना बेड की व्यवस्था। मैंने खुद झेला है इसके लिए।
मैं रात रात भर जगा हूँ, दिन दिन भर चला हूँ कि अपने लोगों को बेड मिल जाए, अपने लोगों को दवाइयों की व्यवस्था कराना, ऑक्सीजन की व्यवस्था कराना, ये सब काम करता रहे। और सबसे बड़ी बात तो ये, हमारे यहाँ एक विधायक जी ख़त्म हो गए, उनके बेटे ने मुख्यमंत्री कार्यालय, मुख्यमंत्री के घर पे, मुख्यमंत्री से बीसियों बार वार्ता करने के बाद वार्ता हुई, उनके परिवार के लोगों की वार्ता हुई, उनके उनके निजी सचिव या उनके माध्यम से, लेकिन वो अस्पताल में बेड मुहैया अपने विधायक को नहीं करा सकते तो आम आदमी को क्या कर सकते हैं। इससे साफ दिखता है कि सरकार कोरोना के मामले में या स्वास्थ्य के मामले में बिल्कुल फेल हो गई।
आपने गंगा का जिक्र किया तो प्रधानमंत्री जी आज बनारस में थे और गंगा स्नान भी कर रहे थे, कुछ टिप्पणी करेंगे उसको लेकर?
नहीं, ऐसा है, अगर चाहे बात प्रधानमंत्री की हो या Yogi Adityanath जी की हो, ये सब दिखावे वाले आदमी हैं, ये वो बातें तलाश तलाशते रहते हैं इनके लोग। नागपुर में हजारों आदमी रिसर्च करता है कि कल के लिए हमें आज कहना क्या है, तो इनके सारे बड़बोलेपन या जुमलेबाजी की बातें बोलते हैं। इन्हें देश से कोई मतलब नहीं, इन्हें धर्म से कोई मतलब नहीं। और मेरा तो सीधा कहना है कि ये लोगों को बेवकूफ़ बनाते हो। इनका लक्ष्य एक ही है कि चौदह में सरकार देश की बनी, सत्रह में प्रदेश की बनी, उन्नीस में फिर बन गई, अब बाईस में कैसे बनाएं और चौबीस में कैसे बनाएं। मेरा तो सीधा कहना है कि अब पूरी हिंदुस्तान की जनता, उत्तर प्रदेश की जनता समझ गई है कि इन लोगों की नीयत क्या है। इनकी नीयत है देश को खोखला करना, देश के अधिकांश आबादी को गरीब कर देना। इनके एक नेता ने लिखा है, जो पूरे देश में बड़े नेता रहे हैं, कि अगर कभी सत्ता हाथ लग जाए, उनकी अपनी किताब में है कि अगर कभी सत्ता हाथ लग जाए तो देश की संपत्ति, देश के बड़े-बड़े प्रतिष्ठान, देश के जंगल, देश की ज़मीनें अपने 10-20 लोगों के जो विश्वस्त हों उनके हाथों में सौंप दें और 90 परसेंट पचानवे परसेंट जनता को भिखारी बना दें। सात जन्मों तक सरकार हाथ में रहेगी। और इसी चाल पर ये लोग चल रहे हैं, लोगों को गरीब बनाने का काम कर रहे हैं। महंगाई बेतहाशा बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई और इनकम नहीं बढ़ी तो आदमी गरीब होगा, खर्च कहाँ से करेगा।
लेकिन योगी जी तो कह रहे हैं सर कि हमने उत्तर प्रदेश को नंबर वन बना दिया, उत्तम प्रदेश बना दिया, हमने साढ़े चार लाख नौकरियां दे दी, और भी कई मामलों में उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश लगातार आगे बढ़ रहा है और डबल इंजन की सरकार का बार बार जिक्र करते हैं कि प्रदेश और देश में जो सरकार दोनों जगह एक है, उससे प्रदेश की उत्तर प्रदेश की प्रगति काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। उसको लेकर कैसे कहेंगे? आप तो कह रहे हैं कि गरीब बना दिया प्रदेश।
हमारे बाद में आप कहीं ना कहीं जाएँगे, आप किसी भारतीय जनता पार्टी के राजनेता से उनका इंटरव्यू लीजिए। हम गिना रहे हैं इस बरेली और बरेली ज़िले के बड़े बड़े काम। हमने चार फ्लाईओवर यहाँ बन, बनवाने का काम किया। एक 300 बेड अस्पताल बनवाने का काम किया। बड़ा, हमने इस बरेली ज़िले के अंदर अपनी सरकारों में, यानी सात, तीन सौ सात वाली में इसमें कम से कम 25 बड़े पावर हाउस बनवाए। बड़े पावर हाउस। अकेले मेरे नवाबगंज में सवा दर्जन इंटर कॉलेज और हायर सेकेंडरी बने खड़े हैं, जिनमें ये पाँच साल में एक में भी मास्टर नहीं भेज पाए। और इसके अलावा डिग्री कॉलेज हमारे यहाँ अधूरा रह गया था। पाँच साल बीत गए, उस डिग्री कॉलेज को इन्होंने पूरा नहीं किया। और इसी तरीके से एक नहीं 109 जीटीआई अखिलेश यादव ने पूरे प्रदेश में बनवाए थे। 109 जीटीआईओ में एक भी जीटीआई के अंदर एक मास्टर आज की तारीख में नहीं लगा है। पैंतीस पैंतीस करोड़ रुपए की बिल्डिंग एक एक बिल्डिंग लगी हुई है। और 109 कितने रुपए की बिल्डिंगें बनी होंगी। हज़ारों इंटर कॉलेज इस प्रदेश में बने, हायर सेकेंडरी स्कूल बने, डिग्री कॉलेज बने, यूनिवर्सिटियाँ बनी 1100 सीटें मेडिकल की बढ़ा दी। एक छोटा सा काम को या बड़ा, ये तो सोचने वाले के ऊपर है। सौ नंबर की कोई मिसाल है? डकैतियाँ बंद हो गई, लूटें बंद हो गई, राहजनियाँ बंद हो गई, शराबी लोगों का लड़ना बंद हो गया, लोगों की लड़ाई खत्म हो गई। ऐसा
ये अमित शाह कह रहे हैं कि हमारी सरकार में ऐसा हुआ, दूरबीन लेके आप देखिए तो यहाँ पर माफिया नहीं मिलेंगे। पहले सब माफिया हुआ करते थे। प्रधानमंत्री जी ने भी जिक्र किया कि लाल टोपी वाले गुंडे होते।
ऐसा है, इनने ये बड़े होशियार लोग हैं। अगर कानपुर में कोई ब्राह्मण मरा तो उसका खूब ढंढोरा पिटवाया आप लोगों से भी। और अधिकांश बैकवर्ड के लोग, अनुसूचित लोग कहना चाहिए सरकार ने मारे अधिकांश। रिकॉर्ड है इस बात का। और इससे ज़्यादा नालायक और निकम्मी सरकार क्या होगी? धरना दिए बैठे हैं पीछे से कार चढ़ा के, जीप चढ़ा के चार लोगों को, को कुचल के मार दिया। सैकड़ों लोग उसमें जख्मी हुए, किसी का पैर टूटा, किसी की कान कटा, किसी का कुछ हुआ, किसी का कुछ हुआ, जख्मी हुए सैकड़ों लोगों। इससे ज़्यादा क्या कहना चाहिए, इनकी तारीफ की जा सकती है। तो इन ये तारीफ करने के लायक नहीं है। इनने पूरे हिंदुस्तान की साख खराब की। ये सरहदें सुरक्षित नहीं रख सकते। ये अंदरूनी कहना चाहिए, केवल बड़बोलेपन से अंदरूनी भी स्थिति खराब है, खराब स्थिति है। केवल Yogi Adityanath की बात कहें, वो तो बहुत पहले से कहना चाहिए, गुंडा बदमाशों को बढ़ाते नहीं है। वो कौन सी वाहिनी है कहना चाहिए,
विश्व हिंदू हिंदू युवा।
हिंदू युवा वाहिनी। उनका काम ज़मीन जायदादों पर कब्जा करना, लोगों को आतंकित करना और मारना पीटना केवल यही कहना चाहिए गोरखपुर में होता है। मैं चुनाव लड़ा चुका हूँ कई गोरखपुर के अंदर, मुझे सारी स्थिति मालूम है गोरखपुर की। तो वो बात करते हैं, कहना चाहिए कि हमने गुंडे बदमाश, कहाँ गुंडे बदमाश, कौन से गुंडे बदमाश खत्म कर दिए? रिकॉर्ड उठा के देख लें, जो हमारे रिकॉर्ड नहीं, जो कई संस्थाओं के रिकॉर्ड है कि हत्याएँ बढ़ी हैं, ये, ये ज़रूर है कि इनने ज़्यादातर अनुसूचित और पिछड़े वर्ग को परेशान किया है। क्या हाथरस की घटना भूली जा सकती है?
मतलब आपका मानना है कि इस सरकार में अनुसूचित और पिछड़े लोगों का का, काफ़ी नुकसान हुआ है।
नहीं नहीं, हाथरस की क्या घटना भूली जा सकती है कि दलित लड़की के साथ बलात्कार हो और पुलिस उसे रात के अंधेरे में बगैर परिवार के लोगों को साथ लिए चेहरा दिखाए और उस, उसकी अंतिम संस्कार कर दे? ये कौन से कहना चाहिए संस्कारों की बात है या कोई नियम की बात है, कानून की बात है? इनके सारे काम इसी तरीके के हैं।
चलिए वो तो राजनीतिक बात हुई। अभी Bareilly में समाजवादी पार्टी की कितनी सीटें आप लोग लेके आ पा रहे हैं?
ऐसा है माननीय अखिलेश यादव जी का पूरे प्रदेश के अंदर नहीं, देश के अंदर डंका बोल लिया है। जितने कार्यक्रम, चाहे पूर्वांचल की बात हो चाहे पश्चिमांचल की बात हो, जहां गए लोग रात से लेके, यानी कि हमें जगह आगे मिल जाए, इस होड़ के चक्कर में तीन बजे दो बजे से बैठना उन मैदानों में शुरू कर दिया, उन सड़कों पर, पर बैठना कि अखिलेश भैया आ रहे हैं। तो अखिलेश जी के कार्य जो उनकी पिछली सरकार में थे वो ऐसे कहना चाहिए अलबेले कार्य हैं, जैसे गरीबों के लिए कैसे करके गरीब गांव से शहर पहुंचे अस्पताल में, उनने एम्बुलेंस चालू कर दिया, उनने बेटियों को कन्यादान देना शुरू कर दिया, शहर की गुंडागिर्दी बंद करने के लिए एक हज़ार नब्बे चालू कर दी। ये काम तो ये है कहना चाहिए गुंडागिर्दी कम करने के कि तुरंत पंद्रह मिनट में गाड़ी पहुंच जाए, चाहे सौ नंबर का काम यही, इलाज के लिए एक सौ दो नंबर और आठ नंबर का काम यही, और एक हज़ार नब्बे का भी गुंडे बदमाशी खत्म करने के लिए जो छेड़ने वाले मनचले लड़के उन्हें पकड़ के बंद करने का काम, और इसके अलावा 45 जनपदों में को फोर लेन से जोड़ने का काम किया। एग्रीकल्चर में तो इतना बड़ी भारी सब्सिडी से लेके और दुनिया भर काम किया है जिसका आज तक कहीं हुआ ही नहीं। और अखिलेश यादव तो वो चीज़ है कि उनने जब चीनी मिल वालों ने मना कर दिया तो उनने किसानों के हित में चालीस रुपए पर क्विंटल के हिसाब से उत्तर प्रदेश सरकार के खजाने से डिफर के रूप में पेमेंट करने का काम किया।
इस बार किसान पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जाएंगे समाजवादी पार्टी के साथ, क्योंकि पिछली बार 2017 में माना जाता है ऐसा कि बिखर गया था पश्चिमी उत्तर प्रदेश, बढ़ गया था।
बात पश्चिमी उत्तर प्रदेश की नहीं है, किसान परेशान, नौजवान परेशान, मजदूर परेशान और व्यापारी परेशान, सारे लोग परेशान हैं। अब तो मुझे ये दिखता है कि जो अधिकारी इनके हैं, इनके अधिकारी इनकी सरकार में बैठे, वो भी हम लोगों को ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं।
और इसीलिए तवज्जो दे रहे हैं कि अखिलेश, माननीय अखिलेश यादव जी की कोई शानी नहीं है और ज़बरदस्त बहुत बड़े बहुमत के साथ हम लोग आएंगे।
तो Bareilly में लगभग कितनी सीटें समाजवादी पार्टी की?
नौ की नौ जीतेंगे, पूरी की पूरी।
पूरी पूरी।